हिमाचल के ज्वाली में पौंग झील के किनारे आज भी असंख्य प्रवासी पक्षी मृत मिले हैं। आपको बता दें कि गत दिवस भी झील के किनारे पक्षी मृत मिले थे। इस दौरान कई पक्षी पौंग झील के किनारे और पानी में तड़पकर मरते भी दिखाई दिए। प्रवासी पक्षियों के अचानक एक साथ मरने से संबंधित वाइल्ड लाइफ विभाग सतर्क हो गया है। बुधवार को वन्य प्राणी विभाग हमीरपुर के डीएफओ राहुल एम रोहाणी ने सिद्धार्था क्षेत्र में विभागीय टीम के साथ पहुंचकर स्थिति का जायजा लिया। आपको बता दें कि विदेशों में बर्फबारी व कड़ाके की ठंड के चलते हर साल हजारों प्रवासी पक्षी भारत का रुख करते हुए पौंग झील में आते हैं। लेकिन यह प्रवासी पक्षी पेट भरने के लिए जैसे ही बाहर खाली जमीन पर निकलते हैं तो लोगों द्वारा फसलों को बचाने के लिए डाली दवाई से मौत का ग्रास बन जाते हैं। इलाके के लोगों ने सरकार से मांग की है कि पौंग झील के किनारे फसल की बिजाई करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। इस बारे डीएफओ हमीरपुर राहुल एम रोहाणी ने कहा कि गत दिवस विभिन्न प्रजातियों के 425 प्रवासी पक्षियों की मौत हुई है और आज भी पौंग झील के किनारे असंख्य पक्षी मरे हुए पाए गए हैं और कुछ तड़प रहे हैं। उन्होंने कहा कि मौत के कारणों का पता लगाने के लिए मृत पक्षियों का पोस्टमार्टम करवाया जा रहा है। रिपोर्ट आने के बाद ही पता चल पाएगा कि पक्षियों की मौत आखिर कैसे हुई। ज्वाली से संवाददाता दौलत चौहान की रिपोर्ट।
कल हमने दोनों जो दमेटा रेंज है और नगरोटा सूर्या रेंज है, वहाँ दोनों जगह से हमने जो कल पूरे एरिया को छानबीन करने के बाद जितने पता लगे है तो 421 जो है वो डेड बर्ड्स हमको मिले हैं और इसमें नौ प्रजातियों के हैं, जिसमें ज़्यादातर जो है वो बार हेडेड गीज़ है, जिनकी सबसे ज़्यादा डेथ हुई है।
तो सर आज कितने प्रजाति के यहाँ पर आपको और भी मिले? आज भी जगह जगह डेड पड़े हुए हैं सर।
अभी सारी जगह पर हमने स्टाफ लगा दिया हुआ है, दोबारा से आज पूरे एरिया को फिर से कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे भी आप देख रहे हैं करीब 25-30 जो है वो बार हेडेड गीज़, एक कॉमन टील है, एक रिवर टर्न है, तो ये यहाँ पर अभी आ, मरे हुए मिले हुए हैं। हमने पिछले कल इनके सैंपल लिए थे और इन्हों इनको जो है वो शाहपुर जो वेटनरी लैब है वहाँ भेजा हुआ है। वहाँ से इन्होंने जो पोस्टमार्टम वगैरह कर दिया है, उसकी रिपोर्ट आने में अभी देर है। और वहाँ से जो उन्होंने जो सैंपल बनाए हैं उनको अभी जलंधर में आर डी डी एल जो जलंधर में लैब है वहाँ पर भेजा जा रहा है और वेटनरी कॉलेज पालमपुर में वायरोलॉजी के एग्जामिनेशन के लिए भेजा जा रहा है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.